ट्रेडर्स एक शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी दिख रही है तो हम शॉर्ट करने वाले हैं समवेयर अराउंड मार्केट कर दें इसको, मॉडिफाई ये मार्केट कर देते। चलिए 169.44 के आसपास। <clears throat> एक्चुअली मेरे को ये शॉर्ट समवेयर अराउंड 200 लेवल्स पे करना चाहिए था, मैंने रिट्रेसमेंट का वेट किया, बट यहाँ से मुझे लगता है कि मार्केट ऊपर नहीं आने वाला है। 50% से रिजेक्ट करते हुए नीचे की तरफ आया है मार्केट, तो आई डोंट थिंक कि वो यहाँ से रिकवर कर पाएगा दोबारा। तो इसलिए मैंने फिर भी 30 पॉइंट्स ऑलमोस्ट मैंने नीचे शॉर्ट किया हुआ है। Okay, like probability is very much high कि ये इतना ज़्यादा अब यहाँ से रिट्रेस नहीं करने वाला है, फिर मौका नहीं देगा ये ऊपर के लेवल्स पर शॉर्ट करने के लिए। इसलिए मैंने यहाँ पर विदाउट वेटिंग 30 पॉइंट्स नीचे ही मैंने शॉर्ट कर दिया हुआ है। ठीक है, टारगेट एंड स्टॉप लॉस की अगर हम बात करें, ये शॉर्ट किया हमने समवेयर अराउंड 169 के आसपास। एक्चुअली शॉर्ट मुझे यहाँ करना चाहिए था, ये 200 वाले लेवल्स पे मैंने थोड़ा नीचे शॉर्ट किया हुआ है। 169 पे शॉर्ट किया है, स्टॉप लॉस वगैरह हम लगा देंगे 274 का स्टॉप लॉस, उसके अगेंस्ट में बॉटम का सपोर्ट कितने लेवल्स पे है, समवेयर अराउंड 56 का मुझे यहाँ पर दिख रहा है सपोर्ट। मतलब यहाँ पर लोगों के स्टॉप लॉस यहाँ पर पड़े होंगे नीचे के लेवल्स पे जिन्होंने बाय किया हुआ है। तो हम अपना टारगेट लगाएंगे 58, ये एग्जिट लिमिट 38,058, ये हमने अपना टारगेट लगा दिया। एंड स्टॉप लॉस क्या है 275, ये एग्जिट एसएलएम 275 का हमने यहाँ पर अपना स्टॉप लॉस भी लगा दिया। टारगेट स्टॉप लॉस है इंटैक्ट। स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ, थोड़ा मोमेंटम करने दीजिए, आराम से हम लोग डिस्कस करते हैं क्या सेटअप वगैरह है। देखिए वो 190 200 लेवल्स तक आया ये लेवल्स के ऊपर और वहाँ से ही फिर फॉल कर रहा है। ठीक है, अब एग्जैक्टली हम अंदाज़ा नहीं लगा सकते। यहाँ पर कैसा है ना कि अगर मैं आपको सेटअप दिखाऊं, ये देखिए सेटअप है, actually this is the breakdown, यहाँ पर हमारा ब्रेकडाउन हुआ है एंड ऊपर से देखिए बहुत ही सिंपलेस्ट वे में 50% का देखिए रिजेक्शन देते हुए कैसे नीचे की तरफ आ रहा है। तो प्रोबेबिलिटी बहुत हाई होती है कि वो फिर रिटर्न नहीं आता है इतना ऊपर, इसलिए मैंने ये लेवल्स के ऊपर ही थोड़ा नीचे ही मतलब हम लोगों ने यहाँ पर शॉर्ट कर दिया हुआ है। करंटली 191 के आसपास आया हुआ है। टारगेट स्टॉप लॉस है इंटैक्ट 275 का अपना स्टॉप लॉस है, टारगेट इज 38,058 का।
स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ। As expected market smoothly fall कर सकता है। ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। देखिए इसने थोड़ा रिट्रेसमेंट किया, ऑलमोस्ट जहाँ मुझे चाहिए था वहाँ तक आया वो, एंड फिर नीचे की तरफ फॉल कर रहा है। फिफ्टी परसेंट का जो रिजेक्शन होता है ट्रेडर्स बहुत ज़्यादा लाइक डेडली होता है, तो प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है कि यहाँ से मार्केट टर्न अराउंड करेगा। करंटली देखें तो ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड, इलेवन थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। टारगेट स्टॉप लॉस है इंटैक्ट। स्टे ट्यून्ड ट्रेडर्स, मैं आपको अपडेट करता हूँ नेक्स्ट मूवी कैसे करता है। Traders almost one one six, I think इसने अभी लो भी लगाया है समवेयर अराउंड वन जीरो फोर का। टारगेट है अपना थर्टी एट थाउजेंड फिफ्टी एट का। करंटली अगर देखें तो थर्टी टू थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। एक फनी चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा एंड में, ट्रेड ख़त्म हो जाने दीजिए। ये मैंने एक मॉर्निंग में स्विंग ट्रेड लिया हुआ था, मेरे एंट्री के बाद कहाँ मेरा स्टॉप लॉस था वो बाय द वे हिट हो चुका है वो स्टॉप लॉस, और मार्केट ने कैसे बिहेव किया हुआ है एग्जैक्टली वो चीज़ें बताऊंगा। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा what you would do in that situation. <clears throat> ये आ चुका है thirty eight thousand eighty eight, fifty eight का टारगेट है अपना। ट्रेडर्स फोर्टी फोर थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट चल रहा है। देखिए इसने कितना लो लगाया है, लो लगाया है सिक्सटी फाइव का, ऑलमोस्ट सेवन पॉइंट से अपना यहाँ पर टारगेट पेंडिंग है, but we will wait for our target. Almost fifty two thousand के आसपास प्रॉफिट चल रहा है, बहुत ज़्यादा नियर में अपने टारगेट के। फाइनली अपना टारगेट अचीव हो चुका है। इसको करेंगे हम कैंसिल, इसको कर देते एक बार रिफ्रेश। 55,720, इसको भी एक बार कर देते हैं रिफ्रेश। बुक किया हमने थर्टी एट थाउजेंड फिफ्टी एट के ऊपर। अब बिफोर गोइंग टू सेटअप सबसे पहले मैं आपको स्विंग ट्रेड वाली बात बताऊंगा। सो, देखिए this is my swing trading account, जहां पर मैंने आज लॉस बुक किया हुआ है फोर्टीन थाउजेंड टू वन फाइव के आसपास। ओके, कहाँ ट्रेड लिया था मैंने? ट्रेड लिया था ऑलमोस्ट नाइन फोर्टी नाइन। फ्यूचर के चार्ट पे मैं आपको बता देता हूँ, इसको हटा देते हैं अभी। नाइन फोर्टी नाइन समवेयर अराउंड, कहाँ, यहाँ, okay, at this level almost one twenty two के आसपास मैंने यहाँ पर शॉर्ट किया इसको। बड़े टाइम फ्रेम के हिसाब से शॉर्ट किया था, छोटे टाइम फ्रेम के हिसाब से नहीं, ये जस्ट मैं आपको बता रहा हूँ। कहाँ मैंने अपना स्टॉप लॉस लगाया था? स्टॉप लॉस लगाया था मैंने फोर जीरो फोर के आसपास। देखिए यहाँ पर आपको दिखेगा, ये दिख रहा है आपको, फोर जीरो फोर के आसपास मैंने अपना स्टॉप लॉस लगाया था। मार्केट ने हाई कितना लगाया यहाँ पर देखिए, ये दिस इज द कैंडल जहां पर मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ था टेन एटीन को। मार्केट में इसी कैंडल ने फोर जीरो फोर का हाई लगाया, मतलब फोर जीरो फोर का मेरा स्टॉप लॉस लिया। उसके बाद मार्केट बैक टू पवेलियन। ऐसी सिचुएशन पे देखिए, मुझे बताने का सिर्फ और सिर्फ मुझे आपसे ये जानना है कि ऐसी सिचुएशन पे आप क्या करते थे।
एक ट्रेड और लेते थे, दो ट्रेड और लेते थे, एग्रेसिवली लॉसेस करते थे या क्या करते थे। देखिए उसके बाद ये मैंने जाने दिया और कुछ तो मैंने ट्रेड लिया ही नहीं। इसके बाद मैंने क्या किया, सिस्टमेटिक वे में वेट किया और इंट्राडे में मैंने यहाँ पर 55,720। तो मुझे इस वीडियो के थ्रू सेटअप तो मैं आपको सिखाऊंगा, बट एक सिंपल सा मैसेज देना है जो आपको ज़रूर फॉलो करना है if you really want to be a good trader, एक अच्छा ट्रेडर और करियर बनाना चाहते हो। देखो ये मार्केट की फितरत है, आपको वो किसी न किसी बहाने से परेशान करते रहेगा, फ्रस्ट्रेट करते रहेगा। बहुत कुछ है कि मतलब मार्केट कैसा है कि आपको इजीली पैसा नहीं देगा। सिर्फ और सिर्फ आपको अपना कूल एंड काम रखना है। और अगर रूल्स फॉलो करते हो कि जैसे कि अब मैंने यहाँ पर मेरा सेटअप बिगड़ गया, जो भी है मेरा लॉस हो चुका है, ख़त्म हो गया, अब मेरे को नेक्स्ट स्विंग trading वाला सेटअप नहीं मिला, even though I was confident कि मार्केट नीचे की तरफ आएगा, मैंने इंट्राडे में 55,000 बुक किया, चाहे तो मैं यहाँ पर दो ढाई लाख बुक कर सकता था ऑप्शन बाय करके। देखो यहाँ पर पुट ऑप्शन पड़ा भी हुआ है, मैं उसको कब से ट्रैक कर रहा हूँ, बट फिर भी सिस्टमेटिक वे में जो मेरा एक लिमिट है, जो मैंने आज डिसाइड किया था 500 क्वांटिटी में काम करूंगा, फ्यूचर्स के अंदर करूंगा, मैंने उसको फॉलो किया। देखो कल मेरा 19,000 का लॉस हुआ, उसके बाद जाके सेकंड हाफ के बाद मार्केट देखो नीचे की तरफ आया। आज अगर हम देखें तो इतना ज़्यादा बिहेव ऐसे करना तो आइडली बहुत एक नॉर्मल ट्रेडर होता है उसको बहुत गुस्सा आ जाएगा कि ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ ही, ऐसा क्यों होता है, जहाँ पर मैंने स्टॉप लॉस लगाया वहाँ पर हिट करके नीचे की तरफ आ गया वगैरह वगैरह वगैरह। थोड़ा सा काम डाउन रखना पड़ता है ऐसी सिचुएशन पे। और जैसे ही आपका माइंड रिलैक्स हुआ, एक दूसरा ट्रेड मैंने शूट किया, 55,000 उसमें से मैंने कमाया, मतलब ओवरऑल 14,000 उसमें से काट लो, 15,000 काटो, इसमें से 15,000 काट लो, टोटल 40,000 के आसपास मैंने ओवरऑल मार्केट से बनाया। ये अगर मैं एग्रेसिव होता, गुस्सा आता, कल का भी गुस्सा होता, अगर कल मैंने कुछ ज़्यादा लॉस कर दिया होता ये वगैरह, तो आज क्या मैं इतना कंट्रोल में ट्रेड कर पाता? नहीं कर पाता। तो that is the important thing जो आपको मार्केट के अंदर एक डिसिप्लिन और एक रूल्स बना दो, सेट ऑफ रूल्स अगर आपका रेडी रहेगा कि हाँ बॉस मैं एक पर्टिकुलर ये रूल्स पे ये सेटअप पे ही सिर्फ काम करूंगा, तो आपकी लाइफ देखो कैसे चेंज होती है intraday trading और swing trading whatsoever you are doing in your trading career. Okay, so setup की बात करते हैं, देखिए जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर बताया कि ब्रेकडाउन है, 50% का रिजेक्शन। आइडियली मुझे यहाँ पर रीटेस्ट के ऊपर शॉर्ट करना चाहिए था, बट 50% का रिजेक्शन आया तो प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है कि वो इतना भी रिट्रेसमेंट कर दे। यहाँ पर भी आप देखते हो कि ये रिट्रेसमेंट किया और पूरा नीचे की तरफ फॉल डाउन कर दिया, क्योंकि ट्रेंड जो है मार्केट का नीचे की तरफ है। क्यों नीचे की तरफ है, क्या ये सिर्फ दो रीजन से नहीं। अगर आप बड़ा टाइम फ्रेम देखते हो, 15 मिनट का चार्ट देखिए क्या बनाया है यहाँ पर इसने, यहाँ पर बनाया है इसने डबल टॉप पैटर्न, ये टॉप फिर बॉटम फिर ये डबल टॉप पैटर्न। एक तो डबल टॉप पैटर्न बन रहा है बड़े टाइम फ्रेम पे, क्या मैं उसको यूज कर सकता हूँ? नहीं यूज कर सकता हूँ। चलो अब यहाँ पर देखो ये है support level, support level, support level, ये दिख रहा है आपको? मैं थोड़ा डार्क कर देता हूँ इसको।
यहाँ पर सपोर्ट था, सपोर्ट था, सपोर्ट था, फाइनली देखो उसको क्या किया उसने, ब्रेक किया, रीटेस्ट किया, अगेन नीचे की तरफ फॉल कर रहा है। चलो उसको भी क्या यूज कर सकता हूँ, क्या थोड़ा माइट भी यूज कर सकता हूँ इसको कि मैं डाउन ट्रेंड के लिए क्यों देख रहा हूँ। दूसरा जो मैजिकल रीजन क्या था, that is the breakdown. यहाँ पर बॉस एंगल बन चुका है, कल भी मैंने बेरिश एंगल के ऊपर काम किया, ऊपर तो गया वो, बट अल्टीमेटली वो पूरा नीचे की तरफ उतने ही उससे डबल स्पीड में वो नीचे की तरफ पूरे की तरफ आया। तो जब बेरिश एंगल बनता है तो probability of going down will be very much high. Morning से मैं मार्केट को शॉर्ट देख रहा हूँ, स्विंग trading में मैंने शॉर्ट किया बट अनफॉर्चुनेटली मैं उसमें नहीं कमा पाया पैसा, मेरा स्टॉप लॉस लेते हुए नीचे की तरफ आया। फिर मार्केट मुझे थोड़ा ऊपर की तरफ दिखा, छोटे टाइम फ्रेम पे यहाँ पर मुझे ब्रेकडाउन की तरह दिखा, यहाँ पर 50% का रिजेक्शन। मेरा सुपर पावरफुल सेटअप है ये, प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई होती है इसकी विन होने की। मैंने यहाँ पर सेटअप पे काम किया और पैसे बनाए। I hope you understood the point and the message which I was trying to convey you कि भाई आपको कैसे आपको थिंकिंग रखनी है trading करने के टाइम पे। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर देना। Thanks for watching, will see you in the next video.